HASAYAN के ओ एम बी इंटरनेशनल स्कूल में आज शहीद दिवस मनाया गया, जिसमें अमर शहीदों को श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए मौन धारण किया गया। इस दौरान स्कूल में अमर शहीदों का जय घोष किया गया।
नमस्कार दर्शकों, आज है तेईस मार्च शहीद दिवस। आज है हम ओ एम बी इंटरनेशनल स्कूल HASAYAN में। बात करते हैं हम यहाँ के शिक्षकों से और प्रधानाचार्य से कि वह आज के इस दिन को किस तरीके से आने वाली युवा पीढ़ी के लिए बताते हैं कि इस दिन को हमें कैसे मनाना चाहिए। ये दिवस पहले इतिहास में काला दिवस के रूप में मनाया जाता था, क्योंकि आज ही के दिन राजगुरु, भगत सिंह और सुखदेव को फांसी पर चढ़ाया गया था। तो अब इस दिस, अब इस दिवस को शहीद दिवस मनाया जाता है। आ, नमस्कार सर, आपका शुभ नेम सर?
अ, मेरा नाम दीपक कुमार है। मैं प्रिंसिपल इसी ओ एम बी इंटरनेशनल स्कूल में कार्यरत हूँ।
टी वी थर्टी India में सर आपका स्वागत है। आ, सर, जैसे कि आप जानते हैं कि आज शहीद दिवस है, तो आप शहीद दिवस के बारे में हमें क्या जानकारी देना चाहेंगे?
अ, पहले तो मैं आपका धन्यवाद देता हूँ, आपने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी। दूसरा, आज शहीद दिवस है। आज तेईस मार्च के दिन शहीद दिवस पूरे हिंदुस्तान में मनाया जाता है। आज ही के दिन उन्नीस सौ इकतीस को भगत सिंह जी को फांसी दी गई। उनके साथ साथ सुखदेव और राजगुरु को भी फांसी दी गई थी। तो आज शहीद दिवस के दिन हम लोगों ने असेंबली में दो मिनट का मौन धारण करवाया तथा श्रद्धांजलि अर्पित की है। और आज के दिन सभी भारतवासियों को बिल्कुल उनके योगदान को याद करना चाहिए।
Thank you sir. हमें भी प्रिंसिपल सर ने अवगत कराया कि आज उन्होंने अपने स्कूल में बच्चों को जागरूक करते हुए दो मिनट का मौन धारण कराया, माल्यार्पण कराया। अब आगे हम वाइस प्रिंसिपल सर से पूछते हैं कि उनके क्या विचार हैं, किस तरीके से बच्चों को हम जागरूक कर सकते हैं। इतिहास में न भूलने लायक दिन है एक ये जो शहीद दिवस है। अब आने वाले पीढ़ियाँ इस दिन को कैसे याद रखें, कैसे शहीदों की शहादत को याद रखें, ठीक है, ये हम पूछते हैं वाइस प्रिंसिपल सर से। सर, आपका स्वागत है टीवी थर्टी इंडिया में।
तीन युवा परिंदे उड़े तो आसमान रो पड़ा, तीन युवा परिंदे उड़े तो आसमान रो पड़ा, जो हंस रहे थे मगर हिंदुस्तान रो पड़ा। जिए तो खूब जिए, मरे तो खूब मरे, जिए तो खूब जिए, मरे तो खूब मरे, महाविदाई पर सतलुज का शमशान रो पड़ा, सतलुज का शमशान रो पड़ा।
भगत सुखदेव राजगुरु दिलों में है गौरव, भगत सुखदेव राजगुरु दिलों में है गौरव, तेईस मार्च को अखिल भारत महान रो पड़ा, अखिल भारत महान रो पड़ा। सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूं और उन वीरों को श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहता हूं। आज हमारे स्कूल में असेंबली में, जैसा सर ने अभी बताया, शहीद भगत सिंह जी, गुरुदेव और सुखदेव जी और राजगुरु जी, इनको श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए। और हमने बच्चों को बताया कि ये जो आज हम सांस ले रहे हैं, खुली हवा में सांस ले रहे हैं, ये हमारे जो शहीद भगत सिंह जी हैं, राजगुरु जी हैं और सुखदेव जी हैं, इन्होंने अपने प्राणों का सेक्रीफाइस किया और देश को आज़ादी दिलाई। और इनकी आज़ादी का ही परिणाम है कि हम स्वतंत्र रूप से अपने देश।